आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो इस क्वेश्चन में बोला गया कि अपने पास एक tubelight है जो कि 40 वोल्ट उसका पावर है, जो उसकी, उसके ऊपर लिखा गया और वो एक room heater के साथ पैरेलल में कनेक्ट किया हुआ है और दोनों को मिला के एक सप्लाई लाइन से या 220 volt supply line generally household में होती है, उससे कनेक्ट किया गया। तो अगर लाइट को स्विच ऑफ कर देते हैं तो tubelight पे क्या इफेक्ट पड़ेगा या हीटर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा ये पूछ रहा है। तो हाउस होल्ड में एक बात होती है, सारे अप्लायंसेस को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि पैरेलल में क्या होता है, voltage difference between all the resistors will be same. मतलब हर एक हर एक अप्लायंस जो है वो 220 वोल्ट्स पे काम करने के लिए बनी होती है। अगर इससे कम होगी तो रेगुलेटर या कंडेंसर वगैरह लगाते हैं। तो यहाँ पे अपने पास एक tubelight है जो कि पैरेलल से कनेक्टेड है, ये tubelight और एक हीटर से कनेक्टेड है पैरेलल में, और दोनों एक ही सप्लाई लाइन से कनेक्टेड है। सो इसमें बोला गया कि अगर ये इधर से जो वोल्टेज डिफरेंस है इन दोनों के बीच में वो सेम है क्योंकि पैरेलल में, तो इधर से करंट इसमें जा रहा है, जा रहा था पहले, और इसमें भी जा रहा है, तो ये जो करंट है इसमें दोनों में डिवाइड हो रहा है। फिर उसके बाद इसमें जो करंट है उसको कट किया गया क्योंकि लाइट स्विच ऑफ कर दिया अपन ने, तो इसमें से कोई करंट नहीं जाएगा, टोटल करंट इसी में जाएगा, पर इसका पावर चेंज नहीं होता। क्यों? क्योंकि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, V square by R. Potential difference पहले भी वही थी, अभी भी वही है, और रेजिस्टेंस इसका कभी चेंज नहीं होता, तो रेजिस्टेंस भी सेम है। तो power delivered by room heater will be same, तो इसके ऊपर कोई चेंज नहीं आएगा अनलेस एंड अनटिल अपन इसकी वोल्टेज डिफरेंस पे फ़र्क पड़ेगी। तो इसीलिए हाउस होल्ड अप्लायंस में कभी भी सीरीज में कनेक्ट नहीं करते। क्यों? क्योंकि एक अप्लायंस अगर शॉर्ट हो गया, मतलब एक अप्लायंस ख़राब हो गया, तो बाकी सारे अप्लायंस भी ख़राब हो जाएंगे। थर्ड ऑप्शन अपना बिल्कुल सही है कि it will remain same.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।